हेलो क्यूटीज आप सभी लोग का स्वागते मूवी इस पंगर्ट में आज हम बात करने वाले हैं अधीड विद फ्यूजर की एपिसोड 22 की एपिसोड के स्टर्विव फार्ट मे आप उनके मैं कभी भी ब्रेक अपनी कर mellan इस शादी करें और तो मेंकिə चाल प्रक्षण ब्रूद से मोल ज ABOUT ओक्षाद होगी हैं Best ऐ मैं कोशिष करता है बट यह बोल दो देता है कि मुझा जोइ बातShgp अर्पर दिखाते या अज वूसी जगापर जाके ड्रिन्क करने लगता है जो इसने जो लाइक बनाई थी बच्पन में नेक्स्ट दिखाते हैं हैं फैंक जुलाई को कॉल करते हैं उसको बताता है कि याउजेंग मेरा फोन ही नहीं उठा रहा है उसका फोन भी स्वीच ओफ आरहा है और वह आज ऑफिस भी नहीं आया आजकर वह कुछ ठीक से बरतावनी कर रहा है उसे सुनके जुला जा रहे थे तो वह से बोल देता है कि अगर में जरूरत हो तो मैं आजाता हूं पर तोलाई बोल देती है कि नहीं मैं खुदी देख लूँगी फिर दिखाते है याउजेंग एक बार में बहुत अदा दर्रिंक कर रहा होता है और वहीं पर शीशी अपनी फ्रेंड के साथ इसे तो हैं इसकी नहीं को बारा जाता है वह स Lautana हो उसे तो खुड़ेंग और में इन बेटर चुद कर देती हैं और ने याँजेंग के रहा है कि मेरे बीच कुछ भी नए है और फोस कार साथ जका है तो तर दो अब आतो हो थोड़ने सब्सक्दि तॉड़ने छ़ोने ना म तो शीशी भी बोल देती है कि मुझे भी नहीं पता कि मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, इस टाइम मुझे अपने फ्रेंज के साथ इंजॉय करना चाहिए था, अगर मैं एक ड्रंग कार्ट को उसके घर पर छोड़ने जा जी हूँ, उसकी बाद सुनके याउजिंग बोल देता है और शीशी कहते है कि बस एक थैंक्यू ही, तुम कितने हार्ट लैसुमचे तो तुम्हें घर तक लाना ही नीचे है था, पर जैसे याउजिंग देखता है कि जूलाई उसके घर के नीचे ही घड़ी है, वो एकदम से शीशी को हग कर लेता है, उसको किस करने लगता है, उ अगले ही मिनट इतने डिफेंट से लगते हो, फिर दिखाते हैं, कैप्टन चिन जूलाई का वेट कर रहे थे, और जूलाई उनको लेक्ट कर रहती है कि आज आप थोड़े से अलग से लग रहे हो, बात किया है, कहीं आप चैलिस सो फील नी कर रहे थे, कि मैं आके ले और फिर रात काफी हो गई थी, तो कैप्टन चिन कह रहे थे हैं, कि ठीक है, मैं चला जाता हूं, तुम भी घर पे चले जाओ, और जूलाई कैप्टन चिन को जाते हुए, देखकर सोचती रहती है, कि वो कैप्टन चिन से कितना जादा प्यार करती है, फिर दिखाते हैं, प्रणी सोचरी होती है, कि याउसें ने मुझे एकदम से किस कर दिया, और फिर घर जाने के लिए भी बहुल दिया, बात किया थी, कहीं वो शाही तो नहीं था, इसलिए उसने ऐसा किया हो, तो वो यह सोच के काफे ज़्यादा खुशी हो तो इसके मैनेजर कहती है, कि तु याउसें उससे कह देता है, कि सीदी बात ही है, कि मैने तुमारा यूस किया था, अब यह मत पूछना क्यों किया था, क्या किया था, बस मैने तुमारा यूस किया था, और इससे जादा कुछ एक्सपेक्ट मत करना, कुछ एक्सपेक्टेशन मुझे मत रखना, उसकी बात शीशी महां से गुस्ते में चलिए आती है और तब इसको हैंफेंग दिख जाता है और उसको पकड़के वो पूछना लगती है कि याउजेंग ने मुझे बोला कि वो मुझे यूज कर रहा था किस बात के लिए यूज कर रहा था सब सच बार बताओ मुझे हैंफेंग कहता है कि याउजेंग यूज कर रहा है न तो उससे जागे पूछो मुझे क्या पता बट फिर भी शीशी हैंफेंग से उगलवाई लेती है और उसको पता सर जाता है याउजेंग जूलाई की विजासे ऐसे कर रहा है क्योंकि वो जूलाई के साथ अपनी तुम्हारा मैसेज मैंने अभी देखा और उससे बोल देता है कि चलो रात को डिनर पे चलते हैं तुम कैप्टन जन को बिला ले और में शीशी को बिला लूगा जूलाई भी इसके लिए तियार हो जाती है दूसरी साइट दिखाते हैं शीशी बहुत ही जादा गुसे में और तब याुजञ को अजाता है वो से बोल दे था है कि रात को में साथ दिनर पे चलना शीशी बोल देता है कि मुझे भूब नहीं है तो याुजञ कह देता है कि कोई बात निः बस्मने साइट में बैच जाना इससे बहादा मुजे कुछ नीच चाहिए शीशी भी घुत सोझे है कि तुम इसे माफी इस टाइप से मांगोगे क्या या। याॉजंग वेवागा। उसके बाट सुनके को और मना कर जाती है कि मैं तो आने वाली नहीं और मैं तो जब याउजिंग रेस्टोरेंट में पहुंचता है तब ही वहाँ पर शीशी भी आ जाती है याउजिंग उससे कहने लगता है कि तुम तो बिजी थी अब तुम कैसे आ गई पर शीशी बोल देती है कि जब मैंने प्रॉमिस किया था तो उसको नहीं था तो नहीं था तो जूलाई को पसंदी तो शीशी बोल देती है कि यह दिस तो मुझे पसंदी नहीं है तुमने मेरी एक भी फेवरिट डिश ओर नहीं करी तो जूलाई उसको मैनी पकड़ा देती है कि तुम अपने लिए चूस कर लो अफर कैप्टन जिन भी जूलाई से बोल देता है कि शीशी उसको वाश्रूम में ले जाती है तेबल पर बचते हैं कैप्टन जिन और याउजिंग और कैप्टन जिन बोल देते हैं कि पहले मुझे पता नहीं था कि मेरा ठीक हो जाएगा मुझे लगा था कि मैं हमीशा ही ऐसे डिसेबल रहूंगा इसलिए मैंने जूलाई को जाने के लिए बोल दिया था मागर मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ अब मैं जूलाई को नहीं छोड़ूंगा और याउजिंग भी बोल देता है कि मैं भी गिवप नी करने वाला वाश्रूम में शीशी जूलाई से बोल देती है कि तुम इतनी इनोसेंट हो या तुमें फ्रेंड बन के रह सके और अभी यह एक्टिंग में और जादा नहीं करना चाहती हूँ तो इसलिए प्लीज यह अच्छा होगा कि तुम उसकी फ्रेंड बन ना छोड़ दो फिर दिखाते हैं महां से वापस जाते हुए कैप्टन जिन जूलाई से पूछने लगता है कि कु तुम्हारा ख्याल रख ले तुम्हें प्रोटेक्ट करें फिर जूलाई पूछने लगती है कि उस दिन बारिश में भी यह उसे जब मिलने के लिए था तो उसे भी तब तुम नहीं बुलाया था और फिर वह कैप्टन जिन ने बहुत जादा गुस्ता हो जाती है कि तुम दोनों ही मुझे जूट बोल रहे थे एक वो इंसान जिसको मैं सबसे जादा प्यार करते हूं और एक मेरा वो दोस्ट जो मेरे लिए दुनिया में सबसे अच्छा है दोनों नहीं मेरे साथ ऐसा किया जब तुम्हें पता था कि मैं तुम्हारे लिए क्या फिल करती हूं पर वहां से घुसे में चली जाती है दूसरी तरफ शीशी ने भी आउजिंग को बता दिया था कि मैंने जूलाई को सारी सचाई बता दी है कि हम दोनों फेक रिलेशन्शिप में है तो चलाने लगता है कि तुम्हारे हिमत कैसी इसको यह सब कुछ बताने की शीशी भी बोल करूंगी और फिर वो भी याउजंग को बता देती है कि मैं भी तुमसे बहुत जादा प्यार करती हूं अब मैं फीलिंग्स को छुपाना नहीं चाती हूं अब याउजंग शीशी की बाद सुनके घुसे में वहां से चला जाता है फिर दिखाता है कैप्टन जिन भी जूल जाते हैं और लुफैंग उनको बता देता है कि मैंने सबसे बता दिया तो सभी दिमागिक लगाने में लग जाते हैं कि क्या करके कैप्टन जिन जूलाई को मना सकते हैं सारे लोग काफी सजेशन दे रहे थे बट कैप्टन जिन को कुछ पसंद नहीं आ रहा था फिर दिख कर लग जाते हैं तो कैप्टन जिन इसको पार बचा रहे थे जूलाई बोल भी रही थे कि छोड़ दो मुझे पैट कैप्टन जिन इसको हर पार बचा लेते थे अब उसको प्रोटेक्ट करकी घड़ हो जाते हैं फिर भी बहुत ज्यादा बीरसी थी मगर फिर जूलाई को ससक्क्राइब करें लृट का अगर आपको यह प्रसंद आया हो तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर तो इस वीडियो